HDIL क्या हमें इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? क्या ये एक वैल्यू इन्वेस्टिंग हो सकता है? क्या टारगेट होने वाले हैं इसके? क्या प्राइस फोरकास्टिंग होने वाली है? डिटेल में फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस HDIL के मैं आपके साथ करने वाला हूं। My name is Utkarsh Sharma, this is Market Prime और आप सभी का स्वागत है आप ही के इस यूट्यूब चैनल पे। आपने अभी तक हमारी फैमिली को ज्वाइन नहीं करा ना, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे फैमिली मेंबर बन जाइए। All right, current market price आप देख पा रहे होंगे तीन रुपये पचास पैसे की, फेस वैल्यू है दस रुपए की। वन मंथ रिटर्न की बात करूं तो 102% के ये पॉजिटिव रिटर्न दे चुका है, लेकिन वन ईयर के अंदर 77.67% के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। अगर मैं आपसे फाइव ईयर रिटर्न की बात करूं तो 96.28% के इसने नेगेटिव रिटर्न दिए हैं और मार्केट कैप है इसका 145 करोड़ का, 52 वीक का हाई है सत्रह रुपए का और 52 वीक का लो है एक रुपए चौबीस पैसे का। बुक वैल्यू है 250 की, आर ओ सी है इसका 2.97 का और रिटर्न ऑन इक्विटी है 0.91% का। लेकिन आप इन चीज़ों को ये देख के डिसाइड मत करिएगा कि हमें इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट कर देना चाहिए। पैसा आपका है तो पूरी वीडियो को ढंग से देखिए और जानिए कि इसकी क्या फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है या नहीं है, ये फ्यूचर में क्या आपको ये अच्छे रिटर्न दे सकती है। पी रेशो की बात करूं तो 1.52 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू है 0.01 की, सेक्टर पी ए 26.55 और सेक्टर पी बी ए 1.38 का। सेल्स की बात करूं तो मार्च 18 में थे 388 की और मार्च 19 में वो बढ़ के हो गई थी 718 की और प्रेजेंट ईयर में 644 की। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूं तो मार्च 18 में था 403 करोड़ का, मार्च 19 में कम हो गया था 399 करोड़ का और प्रेजेंट ईयर में 371 करोड़ का। नेट प्रॉफिट की बात करूं तो मार्च 18 के अंदर था 96 करोड़, जो बढ़ के मार्च 19 में हो गया था 106 करोड़ और प्रेजेंट ईयर में 90 करोड़ का। तो आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर ग्रोथ भी है, लेकिन कहीं कहीं पे हमको कमजोरी भी देखने को मिली है। अगर मैं आपसे शेयर कैपिटल की बात करूं तो 454 के शेयर कैपिटल है और रिजर्व है इनके पास 11,199 के। डेट की बात करूं तो डेट है इनके ऊपर 1500 करोड़ का। आप देख पा रहे होंगे डेट इन्होंने कम करा है थोड़ा सा, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा डेट है इस कंपनी के ऊपर। तो इसी वजह से ये एक नेगेटिव पॉइंट है इस कंपनी का। अगर आप इसमें देख रहे हैं तो अभी जिस हिसाब से इसकी कंडीशन है उस हिसाब से इसका प्राइस थोड़ा सा हाई है। तो मैं आपको आगे बताने वाला हूं किस प्राइस पे आपको इसके अंदर एंट्री करनी चाहिए। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी की बात करूं तो मार्च 18 में थी 425 की, जो मार्च 19 में कम हो गई थी 385 की, आप देख पा रहे होंगे। प्रमोटर्स ने अपनी इसके अंदर होल्डिंग बढ़ाई है, शेयर होल्डिंग पैटर्न जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं उसके अंदर आप देख पा रहे होंगे 36.49% से अभी उनकी है 41.85% प्लस जीरो है। एफ I eyes ने इसके अंदर पहले होल्डिंग ज़्यादा थी, अब थोड़ी सी उन्होंने कम करी है, अगर आप देख पा रहे होंगे तो। डी I I की बात करूं तो 9.06% की है, बैंक 0.6% का है, इंश्योरेंस 0.07% का है, म्यूचुअल फंड जीरो है, अदर डी I I से 8.39 के आप देख पा रहे होंगे। तो अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूँ तो इतना अच्छा अट्रैक्टिव इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं है और कंपनी की भी मैं आपसे आगे बात करना चाहूँगा। अब मैं आपको बताता हूँ, 18 जनवरी 2008 में ये हाई बना रही थी ग्यारह सौ रुपए के समथिंग का, ग्यारह सौ रुपए का यह हाई बना रही थी 18 जनवरी 2008 के अंदर। और उसके बाद इसके अंदर गिरावट आप देख लो, 5 मार्च 2009 को ये लो बना चुकी थी 68 रुपए का, ग्यारह सौ रुपए से गिर के 68 रुपए पे ये कंपनी आ चुकी थी। अगर आपसे मैं बात करूं उस टाइम की, ये बहुत समय पुराना है। अब मैं आपसे अभी की बात करता हूं, 21 अगस्त 2019 को भी इसने लो बनाया था आठ रुपए का, और उसके बाद इसमें वापस से बहुत ज़्यादा गिरावट आ गई थी। 31 अक्टूबर 2019 को ही ये क्लोजिंग हुई थी इसकी 1.45 के ऊपर, आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद इसके अंदर थोड़ी सी हमें रिकवरी देखने को मिली थी, लेकिन इतने अच्छे इसके फंडामेंटल नहीं है कि मैं आपको बोलूं कि आप लॉन्ग टर्म के अंदर इसमें इन्वेस्ट कर दीजिए। लेकिन अगर आप थोड़ा सा पैसा इसमें इन्वेस्ट करना चाहें तो उसकी मैं आपको सजेशन दे सकता हूं कि आप थोड़ा सा पैसा इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। शायद अगर कंपनी ने अच्छा परफॉर्म करती है तो आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करिएगा क्योंकि पैसा आपका है तो डिसीजन भी आपका ही होगा। मैंने आपको पूरी नॉलेज प्रोवाइड कराई है, फिर भी कुछ भी आपको डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। पेनी स्टॉक्स के ऊपर वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टॉप पेनी स्टॉक्स के ऊपर वीडियो बनाई थी, थोड़े टाइम पहले बनाई थी, काफ़ी जो स्टॉक्स है उनके तो रिटर्न भी अच्छे हो चुके हैं। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली मेंबर बन जाइएगा।